एक दिन बादिशाह अकबर अपना दर्बार लगा कर बैठे हुए थे। बिर्बल अब तक दर्बार में नहीं आये थे। अकबर ने अपने दर्बारियों से एक सवाल पूछा। अपने नगर में ऐसे कितने व्यक्ति होंगे जिन्हें आँखे तो हैं लेकिन फिर भी वे अंधे हैं। सब दर्बारी विचार करने लगे। अकबर का किसी भी प्रकार का प्रश्न हो उसका जवाब बिर्बल के पास तो होता ही था। इसलिए अन्य दर्बारियों ने सोचना बंद कर दिया था। लेकिन आज बिर्बल दिखाई नहीं दिया था। अतह दर्बारी एक दूसरे से पूछने लगे। आँख होने के बावजूद अंधे होने का क्या अर्थ है। इतने में बिर्बल दर्बार में पहुँच गए। वे अपनी जगह पर बैठ गए। और तब अकबर ने भी उनसे यही सवाल किया। अपने नगर में ऐसे कितने व्यक्ती होंगे। जिन्हें आँखे तो हैं लेकिन फिर भी वे अंधे हैं। बिर्बल ने कहा, मैं दो दिनों में इसका सबूत आपको दे दूँगा। दूसरे ही दिन बिर्बल ने अपने घर के सामने एक पलंग बिछा दिया। पलंग में निवार भरी हुई नहीं थी। इसलिए वे वही बैठ कर पलंग में निवार भरने लगे। साथ ही उन्होंने अपने एक आदमी को कागज वकलम लेकर नाम दर्ज करने के लिए बैठा दिया। देखते ही देखते यह बात पूरे नगर में फैल गई की बिर्बल रास्ते पर बैठ कर स्वयम ही पलंग में निवार भर रहे हैं। यह जानकर लोग अचरज कर रहे थे। फिर तो एक के बाद एक नगर के लोग वहां आने लगे। जो भी आता वह बिर्बल से पूछता। अरे बिर्बल आप यह क्या कर रहे हैं। जो भी ऐसा प्रशन पूछता उसका नाम बिर्बल का आदमी अपने कागज पर दर्ज कर लेता। धीरे धीरे यह सूची बहुत लंबी हो गई। बादशाह के कानों में भी यह बात पहुची कि बिर्बल स्वयम रास्ते पर बैठ कर पलंग में निवार डाल रहे हैं। यह बात सुनकर अन्य लोगों की तरह बादशाह को भी आश्चर्य हुआ। अपना सब काम छोड़कर वे भी बिर्बल को देखने पहुचे। वहां बड़े रौब के साथ बादशाह ने बिर्बल से पूछा। अरे बिर्बल आप यह क्या कर रहे हो। बिर्बल ने बादशाह को कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन उन्होंने अपने आदमी को कहा कि वह सुची में बादशाह का नाम सब से उपर लिख ले। मेरा क्यों लिखवाया गया है। बिर्बल ने शान्ती से उत्तर दिया। जहां पनाह आपने मुझसे आँख वाले अंधों की सुची मांगे थी। और यही वह सुची है। तुम्हारी यह बात मेरी समझ में नहीं आई। इस सुची में सब से पहले मेरा नाम क्यों लिखवाया। बादशाह सलामत मैं यहां बैठकर पलंग में निवार डाल रहा हूँ। यहां जो भी आता है वह यह सब देख सकता है। फिर भी मुझसे पुछता है कि बिर्बल आप क्या कर रहे हैं। मैं ऐसे लोगों की सुची बना रहा हूँ। आपने भी आकर मुझसे यही सवाल किया है। आप चुमकी बादशाह है इसलिए सुची में आपका नाम सब से पहले रखा गया है। बादशाह खिल खिला कर हस पड़े और कहा। बिर्बल तुम बहुत ही होश्यार हो। आखिर तुमने ऐसे लोगों को ढूढ ही लिया जो आखों के होने के बावजूद भी अंध्य है। बिर्बल ने कहा, जो काम आपने सोंपा हो उसे मुझे पूरा तो करना ही पड़ेगा। लेकिन अब आब को भी विश्वास हो गया होगा कि हमारे नगर में ऐसे लोगों की संख्या बहुत अधिक है। जो आखे होते हुए भी अंध्य है। बिर्बल की चतुराई पर बादिशाह बहुत खुश हो गए। बीच रास्ते पर ही मौजूद लोगों के समक्ष उन्होंने बिर्बल को सम्मानित किया।